Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हैंडकरचीफ लॉन्ग फ्रॉक की कटिंग और stitching करना बताएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। मैंने 3.5 मीटर का क्रैप फैब्रिक लिया है। पहले इस फैब्रिक में इसे फ्रॉक के टॉप पार्ट की मार्किंग कर लेंगे। पहले इस फैब्रिक को ओपन कर लेंगे और फोर लेयर में फोल्ड कर लिए। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया। इसका एक साइड ओपन साइड है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब फ्रॉक के टॉप पार्ट की मार्किंग कर लेंगे। हैंडकरचीफ फ्रॉक के टॉप पार्ट की रेडी लेंथ 14 इंच है। एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है मार्जिन के लिए, वह दोनों साइड सिलाई में चला जाएगा तो 15 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। सेम तरीके से इसकी दूसरी साइड भी 15 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब दोनों पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब शोल्डर की मार्किंग करेंगे। फोल्डेड साइड से शोल्डर सेवन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब इस मार्किंग पर टेप रखेंगे। आर्म होल भी सेम सेवन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। यहाँ से भी सेवन इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस मार्किंग को तीन से चार इंच आगे की तरफ बढ़ा देंगे। इस कॉर्नर पर 1.5 इंच पर मार्किंग कर लेंगे और बैक आर्म होल के लिए राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। फ्रंट आर्म होल के लिए अंदर की साइड हाफ इंच पर मार्किंग कर लेंगे। फ्रंट आर्म होल और बैक आर्म होल दोनों की मार्किंग कर ली है। अब यहीं से फिटिंग की मार्किंग कर लेंगे। जैसे फिटिंग है थर्टी सिक्स इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन इंच आएगा। फोल्डेड साइड से नाइन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। आपकी जितनी भी फिटिंग है उसके अकॉर्डिंग फोर से डिवाइड करके यहाँ पर मार्किंग कर लें। अब कमर की फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जैसे कमर की फिटिंग है थर्टी टू इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो एट इंच पर मार्किंग कर लेंगे। दोनों पॉइंटों को मिला के एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब मार्जिन की मार्किंग करेंगे। इस मार्किंग पर टेप रखेंगे और दो इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर लेंगे और इसके दूसरे साइड भी दो इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर लेंगे। मार्जिन की दोनों मार्किंग को मिला के एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब नेक की विड्थ की मार्किंग कर लेंगे। नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। शोल्डर की हाफ इंच डाउन मार्किंग कर लेंगे। दोनों पॉइंटों को मिला के एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब फ्रंट नेक की मार्किंग करेंगे। फ्रंट नेक की लेंथ फाइव इंच पर मार्किंग कर लेंगे। पहले एक बॉक्स बना लेंगे, उसके बाद फ्रंट नेक की राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। पहले रफली मार्किंग करेंगे, उसके बाद मार्किंग को डार्क कर लेंगे। फ्रंट नेक की मार्किंग कर ली है। अब बैक नेक की मार्किंग करेंगे। बैक नेक की लेंथ 2.5 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। पहले एक बॉक्स बना लेंगे और बैक नेक की भी राउंड शेप में मार्किंग करेंगे। पहले रफली मार्किंग करेंगे, उसके बाद मार्किंग को डार्क कर लेंगे।
Handkerchief frock के टॉप पार्ट की मार्किंग कंप्लीट कर ली है। अब जैसे मार्किंग कर रखी है एज इट इज़ इसकी कटिंग कर देंगे। हैंडकरचीफ फ्रॉक के टॉप पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब बैक आर्म होल से और बैक नेक से एज इट इज़ इसकी कटिंग कर देंगे। टॉप पार्ट की कटिंग कर ली है। अब इसमें से बैक वाले पार्ट को अलग निकाल देंगे। फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। अब इसके नेक की और आर्म होल की एज इट इज़ कटिंग कर देंगे। नेक की और आर्म होल की कटिंग कर ली है। अब इसको ओपन कर लेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो फ्रॉक के दोनों पार्ट के एक साथ कटिंग कर ली है। अब हैंडकरचीफ फ्रॉक के बॉटम पार्ट की कटिंग कर लेंगे। फैब्रिक को लेंथ की साइड से फोर लेयर में फोल्ड कर लिया ये ओपन साइड है और फोर लेयर में है और इसकी दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। बॉटम पार्ट के कॉर्नर पर टॉप पार्ट को सेट कर लेंगे और इसके दोनों साइड टॉप पार्ट के बराबर मार्किंग कर लेंगे। टॉप पार्ट को हटा लेंगे। अब इंची टेप की हेल्प से राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। कॉर्नर से टेप तक इसकी लेंथ सिक्स इंच है तो कॉर्नर पर टेप को रखेंगे और सिक्स इंच पर मार्किंग करते जाएँगे। अब सारे पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। हैंडकरचीफ फ्रॉक के बॉटम पार्ट की कमर की मार्किंग कर ली है। अब हैंडकरचीफ फ्रॉक के बॉटम पार्ट की लेंथ की मार्किंग कर लेंगे। जैसे फ्रॉक की रेडी लेंथ है forty one inch, fourteen inch top part का माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी सेवन इंच बचेगा, प्लस वन इंच करेंगे मार्जिन के लिए, वह दोनों साइड सिलाई में चला जाएगा। तो बॉटम पार्ट की लेंथ ट्वेंटी एट इंच पर मार्किंग कर लेंगे। कमर की मार्किंग पर टेप रखेंगे और ट्वेंटी एट इंच पर मार्किंग कर लेंगे। एक कॉर्नर पर ट्वेंटी वन इंच पर मार्किंग कर लिया। अब इसके दूसरे कॉर्नर पर भी ट्वेंटी एट इंच पर मार्किंग कर लेंगे। दोनों कॉर्नर पर ट्वेंटी एट इंच पर मार्किंग करके एक दोनों साइड से लाइन ड्रॉ कर ली है। अब जैसे मार्किंग कर रखी है एज इट इज़ इसकी कटिंग कर देंगे। दोनों मार्किंग से एज इट इज़ इसकी कटिंग कर दी है। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो हैंडकरचीफ फ्रॉक के बॉटम पार्ट के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों की एक साथ कटिंग कर ली है। अब स्लीव्स की कटिंग करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये फोल्डेड साइड है और इसकी दूसरी साइड ओपन साइड है। स्लीव्स की रेडी लेंथ फिफ्टीन इंच है। एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए, वो दोनों साइड सिलाई में चला जाएगा तो सिक्सटीन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। इसके दूसरे साइड भी सिक्सटीन इंच पर मार्किंग कर लेंगे और स्लीव्स की विड्थ टेन पॉइंट फाइव इंच रखी है। ओपन साइड से थ्री इंच डाउन मार्किंग करेंगे और फोल्डेड साइड से स्लीव्स के आर्मोल की शेप देते हुए मार्किंग कर लेंगे। पहले रफली मार्किंग करेंगे, उसके बाद मार्किंग को डार्क कर लेंगे। अब स्लीव्स की बॉटम साइड से 5.5 इंच पर मार्किंग कर लेंगे, टू इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर लेंगे। अब दोनों पॉइंटों को मिला के एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब जैसे मार्किंग कर रखी है एज इट इज़ इसकी कटिंग कर देंगे। स्लीव्स की कटिंग कर ली है और इसके सेंटर में कट लगा लिया है। अब स्लीव्स को ओपन कर लेंगे। स्लीव्स के अंदर की साइड दोनों उल्टी साइड है तो इसलिए दोनों की एक साथ में स्लीव्स के फ्रंट साइड से हाफ इंच की कटिंग कर देंगे।
स्लीव्स के फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था, तो इसीलिए दोनों स्लीव्स की एक साथ कटिंग कर ली है। मैंने दो ओरेब की स्ट्रिप ले ली है, इसको नेक पर अटैच कर लेंगे। इसकी विड्थ है 1.5 इंच। पहले फ्रंट नेक को रेडी कर लेंगे। फ्रंट पार्ट को राइट साइड से रखेंगे, स्ट्रिप को सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। स्ट्रिप को सेंटर से फोल्ड करके नेक पर अटैच करते जाएंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। फ्रंट नेक के ऊपर ओरेब की स्ट्रिप अटैच कर ली है। अब इसमें छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे सिलाई को बचाकर, जिससे नेक ईजिली फोल्ड हो जाएगा फिनिशिंग के साथ। अब ओरेब की स्ट्रिप को उल्टी साइड फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। और की स्ट्रिप को अटैच करके फ्रंट नेक को रेडी कर लिया है। सेम तरीके से मैंने बैक नेक को भी रेडी कर लिया है। अब दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे, शोल्डर को शोल्डर से मिला लेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए दोनों शोल्डर पर सिलाई लगा लेंगे। हैंडकरचीफ फ्रॉक के टॉप पार्ट के दोनों पार्ट को अटैच कर लिया है। अब दोनों पार्ट को राइट साइड से फैलाकर रख लेंगे। अब इसके ऊपर पहले स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। स्लीव्स को इसके ऊपर उल्टी साइड से रखेंगे। दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे। सेंटर को सेंटर से मिला लेंगे और स्लीव्स के फैब्रिक को इस तरीके से टर्न करते जाएंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। सेम तरीके से दूसरी स्लीव्स को भी अटैच कर लेंगे। फ्रॉक के टॉप पार्ट के ऊपर दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अब दोनों स्लीव्स को बॉटम साइड से फोल्ड कर लेंगे। पहले हाफ इंच से भी कम फैब्रिक को फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से दूसरी स्लीव्स को भी फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। दोनों स्लीव्स को बॉटम से फोल्ड करके फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा ली है। अब टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। फ्रॉक के टॉप पार्ट को राइट साइड से रख लिया है। अब इसके ऊपर बॉटम पार्ट को उल्टी साइड से रखेंगे, सेंटर को सेंटर से मिला लेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। सेम तरीके से इसके बैक पार्ट के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करके सिलाई लगा लेंगे। हैंडकरचीफ फ्रॉक के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करके फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लिया है। अब इस फ्रॉक को उल्टी साइड से टर्न कर लेंगे। फ्रॉक को उल्टी साइड से टर्न करके दोनों साइड फिटिंग की मार्किंग कर ली है। अब जैसे मार्किंग कर रखी है एज इट इज़ दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे। फ्रॉक के दोनों साइड फिटिंग की सिलाइयाँ लगा ली है। अब फ्रॉक को बॉटम साइड से फोल्ड करेंगे। पहले हाफ इंच से भी कम फैब्रिक को फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद एक बार और फोल्ड कर लेंगे। चारों साइड से इसी तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगा लेंगे। हैंडकरचीफ फ्रॉक को बॉटम साइड से फोल्ड करके फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा ली है और फाइनली हैंडकरचीफ फ्रॉक बन के रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप किसी भी साइज़ के फ्रॉक की कटिंग और stitching कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। इसी तरीके से मैं अपने चैनल पर नई नई डिज़ाइनर लहंगा, गाउन, कुर्तीज़, फ्रॉक की वीडियोज़ अपलोड करती रहती हूँ।
तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में बने हुए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं अपनी नई वीडियो डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के बाय।